महाराजा सुर्ज मज़, महाविद ब्याज, अजब पुरगट भड़ी के ओनलाइन प्लासेज में आप सभी का स्वागत है आज बीए से के लिएर का जो पर्थम प्रश्ण परतर है इतियास रिशे का मद्दे काविन भायत का इतियास उसके एक हम नहीं बिन्दू, शिवाजी के उतकर्श, मराठा सरदाग, शिवाजी के उतकर्श के बारे में आज आप सभी के सामने हम चर्चा करेंगी किस परकार से शिवाजी ने दक्षिन के मस्थिम राज्यों और मुगल सामराजी को चुनोती देकर महरास्त और करनाटक के छेत्र में मराठा सामराजी की, इस्तापना की और मुगलों के जो पद्मों को की स्तिती थी उसको कैसे उन्होंने आगे बढ़ाया, इसके बारे में हम उलेख करेंगे इसके बारे माँ आप चर्शा आपके सामने करेंगे तो आईए सबसे पहले शिवाजी के प्रादमिक जीवन हैं इसके बारे में जानते हैं शिवाजी का जो जन्म था 1626 ECU में शाहजी बोसले और उनकी पत्मी जीजाबाई शाहजी बोसले उस समय एहमद नगर में एक बड़े से ननायक के रूप में काम कर रहे थे अत्वचाद उन्होंने बीजाबूर का जो राज्य था वहाँ भी अपनी सेवाई दी थी इस परकार से पूना उन्हों इसके आसपास की जागिरों पर शाहजी बोसले का अधिकार था अत्या शिवाजी की जनम के पश्चाद उसमें पश्चाद शाहजी बोसले ने बूसरा विवाभी कर लिया था अत्या शिवाजी का जो पालन पोशन था उसकी माता जीजाबाई की देखरेक में किया गया और उनके जो दादा थी कौन देव उनके सरक्षन में उनका पालर वोशन हुआ जीजावाई ने उन्हों सचरित्र बनने का ग्यान दिया उनके जीवन का चरित्र का निमान किया इसके साथ भी जो दादा कौन देव थे उन्होंने उनको सेनी शिक्षा के साथ साथ शाषन परबंद और हिंदू धर्म शास्त्रों का भी उनको ग्यान परदान किया जब सिवा जी बारा वर्ष की आयू के थे तब उनकी पिता शाजी बोस्ले ने उनको पूना की जागीर दे दी जब वे बारा भर्ष के थे तो शाह जी बोश़्य ने उनको पूना की जागीर दे ले दिने इस परकार से उनोंने पूना की जागीर का जो विबस्ता थी उसको अपने दादा कौन देव की साहिता से उनकी वेवस्ता को सीका और आने वाले समय में दब तक दादा उनके जिवित रहे, उनके सनक्षन में रहके काम किया, उनकी मोद के पश्यार देड़े उन्हों सौतन्त रूप से अपने सामराज्य विस्थार की रीती का पालन करना शुरू किया 1641 इसी में सही बाई निम्लंकर से उनका विवा हुआ, 1641 में सही बाई नामक महिला थी, उनसे उनका विवा हुआ, और इसी से शंबाजी जो उनका पुत्र थे, उनका जनम हुआ था शिवाजी ने जो अपना प्रारंबिक कारे चेतर बनाया वो मावल परदेश था, मावल परदेश के आसपास के जो नव्यूएक थे, उनको उन्होंने एकठा करना शुरू किया और उनको सेनिक शिक्षा, उनको सेनिक शिक्षा देकर अपने एक सेना तयार उन्होंने की और पुना और उनके आसपास के चेतरों पर उनके सायोग से नोने कई दुर्गों पर आक्रमन करना शुरू कर दिये सोला सो सेतालिस नक आते आते जब तक उसके दादा जीवित रहें आते हैं तो उनके शेतरों पर शिवाजी ने अपना अधिकार करना शुरू कर लिया था क्योंकि इस समय जो मराटों के परोसी राच्चे थे एहमद नेगर और बीजापूर वो अपनी पत्नों मुकिस्तिती में चल रहे थे और उनकी जो पत्नों मुकिस्तिती थी उसका शिवाजी ने पूरा-पूरा फायदा उठाया और उनके आसवास के चेतरों पर अपना सामाखी पूरा इति में उस सामाख sollten समाख की बढूरी सामागे को आदार बना चींषीवाझी ने मराथा पर के स और उनके तरonzट किया और मुगलों के साथ साथ दक्षी राज्यों को चुनोती दी इस केत्रिव उन्हें ने जो विद्रशी कंपनिया थी उनसे भी संदर्श किया और महाराष्ट और करनाटक के आसवास के छेत्रों पर मुराटा साम राजी इस्ताफना की तो यह थोड़ा सा प्रार्मिक जीवन थ परिवार से थे शाजी बोसले इनकी पिता थे उनके जो वह एक अच्छा है सेना नायक थे शाजी बोसले इसले शिवाजी को भी अच्छे शाषिन परबंद करने का और सेना कस्न चलन करने का उनको मौका मिला था अब शिवाजी चुकि वैस को चुका तोर से शाषिन की बाग्रोल अपने आत्मे लेती पिता ने उनको पूना की जागीर भी जे दी तो उनोंके जो प्रार्मिक कुछ अभियान थी हैं हम उसके उपर चर्चा कर लेते हैं तो कुछ पोइंस के उपर हम बात करेंगे और एक वोन बाई वन पॉंच्क के आदारे स्चीवाजी के बारे में समझे Columbus को अदले में थिंगर आझ मर Leana कैया कर आपको कि है है इसके पर बी में चच्चकी दांघवा कि दादा और शुर्वाथरा कि ऌम पर वाते ही जो तो पार मुख्लें में पारत की इसके बाद आप बात कर कि इसकी जो मुख्य विजे हुई कि सबसे पहले शिवाजी की देथी जावली की जावली जावली पुर्षिक इस्ताम में था इसको जितने की बच्चाती शिवाजी का महत्वे दिरे दिरे भढ़ने लगा जावली से विजे से पुर्षिक शिवाजी ने 1646 इसवी तर कई चोटी मोटी से बलताएं परात कर दी थी 1646 ने उन्होंने बीजापूर से जो बीजापूर छेतर गदीना नेवाला तोरन दुर्ग था उसकर अधिकार कर लिया था तोरन दुर्ग पर अधिकार करने के पशाद उसी के 5-6 मिल की दूरी पर इस्तिर राजगड का दुर्ग का उन्होंने निर्मान करवाया इसी तरे से उन्होंने पुना और इसके आस्वास के चेत्रों में इस्तिर चाकन, जिंगर, पुरंदर, कॉंड़ाना आदी दुर्गों पर विजय कर लिया था उनका अगला जो निशाना था वे जावली का दुर्ग था और जावली दुर्ग पर अधिकार करने से पेले चुकि आसपास के जो जूर्ग थे वीजापुर्ग राज्य के अदीन थे उनको उन्होंने जीत लिया था तो वीजापुर्ग के सुल्तान ने उनकी जो पिता थे शाहजी बोस्ते उनको बंदी बना लिया था आता है शिवाजी ने ऊटनिती का परिचे देते हुए सबसे पहले अपनी जो वीजे वियान तो उसको थोड़े समय के निये रोका और अपने पिता को छुड़ाने के लिए उन्होंने जावली दुर्ग पर आत्रमन कर दिया ये 1656 की घटना है पूरी इस समय जो जावली का दुर्ग था वे चंदर्राव मोरे के अधीन था एक बड़ा परमुक सरदार था मराटा सरदार था चंदर्राव मोरे जिसके जावली का दुर्ग था वस्पून का अधिकार था और ये वीजापुर का सहयो भी था अधी 1656 में पूरी भी रचना करके शिवाजी ने अपनी पूपनीती परिच्छे देते हुए जंदर्रा मोरे का वद गरवादी उसके अधिया उन्होंने गरवादी ओतत्पाप्शाद उन्होंने जावली के अधूर पर अधिकार कर लिया जावली की वीजे जब उन्होंने की तो इससे जो शिवाजी का सामराज्य था शिवाजी पपने सामराज्य विस्तार के लिए दक्षिम पच्छिम की ओर का जो दुआर था वे खुल गया तो दक्षिम पच्छिम की ओर अम्राटे सामराज्य का विस्तार कर सकता था इसलिए जावली की विजए शिवाजी की पर्मकुपलक्ति मानी जाती है, चंदराव मोरे को उनोंने मारत, इसके पच्चाती मोरे जो लोग थे में शिवाजी के गटर शत्रू बन गे थे और समय समय पर शिवाजी के जो भी शत्रू थे, उनका उनोंने साथ दिया था, अब पाईया के लिए बात करते हैं मुगलों सेंध का संगर्ष क्योंकि शिवाजी का उत्पर्ष देखा जाता है उन्होंने मुगलों को किस परकार से चुनोती थी इस वज़े से उनको ज्यादा महत्वू दिया जाता है मुगलों से के साथ उनका पर्थम मुडवेट होई थी औरंग जेब के समय होई थी इसके समय होई थी औरंग जेब के समय 1657 तर दक्षिन में औरंग जेब मुगल सुबेदार था और औरंग जेब वीजापूर और गॉलकुंडा के चेत्रों को जीतना चाता था चूंकि शिवाजी की भी समय का थी शक्तियां मढ़ चुकी थी 1656 के बाद तक जाहूली के वीजेब कर चुके थे इसलिए जो वीजापूर का जेब सुल्तान था वेख शिवाजी के साथ मिलकर कुगलों से संगर्ष करना चाहता था और और उन्होंने सिवाजी से मित्रता भी कल जिए थी ताकि वे औरंग जेब को चुरोती दे सके, इसी तरह से ये संगर्ष जो छिड़ा ओरंगजेव के समय शिरुआत हो चुकी थी, परंतु ओरंगजेव ने कही अभियान भी किये, परंतु उत्तर में, क्योंकि शाजाय की तब्यात काफी तराब हो चुकी थी, इसलिए उत्तरादिकार का संगर्ष छिड चुका था, इसलिए औरंगजेव ने बीजापूर के साथ संदी कर ली और शिवाजी से भी उसने थोड़ी दूरी बनाई रखी, और शिवाजी अब सुटनत रूप से काम करने लग गया था, बगर मुगलों की साहिता से, आता है इस समय औरंगजेव कहां चला गया, उत्त भी सकती, अभी तक नहीं आई थी, तो मुगलों का सीधा सामना वेख कर सके, जैसे ही हो गया, उत्तरभार इक पर चले गया, अब शिवाजी ने लोके का फाइदा उठा कर, यह उत्ता अधिवार संदर्श हो रहा था, उसका फाइदा उठा कर आसपास के जो दुर्ग थे, जैसे कोकर्ण अंदूरवरू के छेतर थे, कोकर्ण थाना, कोलाबा, कल्यानी, विवंडी, आदी छेतरों पर अधिकार कर लिया, कोकर्ण, कोलाबा, विवंडी, कल्यानी, आदी जो परसित छेतर थे, उन पर उनका अधिकार हो गया, किसका अधिकार हो गया, शिवाजी ने अदिकार कलit, चुकि में, उतरादिकार का समकर्स चला था तक्षिर में उंकी शक्ति काफिय समय कमज aole चुकी थी चुकि सब लोग उत्तरकी ओर गया हुए थे, उरंजे भी उततरकी ओर गया हुआ था इसी समय शिवाजी का सामना पुर्दगालियों से भी आप पुर्दगालिय चेतर के अदिन जो दमन का चेतर आता था वहाँ पर भी शिवाजी ने आकर्मन किया लूट मार की और वहाँ से पुर्दगालियों ने विवश होकर उनको वाश्य कर देना स्विकार कर लिया इसी समय बीजापुल के भी कई जो अधिकारी थे उनको भी शिवाजी ने प्रास्त किया इस परकार से शिवाजी ने दे दे अपनी शक्ति को बढ़ाया चुकि इस समय मुगल खाकी कमजोर थे लक्षिन के और चुकि उत्रादी कारे संगर्ष रहा था इस वज़े से शिवाजी को इसका खायदा हुआ अब चुकि शिवाजी की जैसे जैसे शक्तियां बढ़ रही थी सामराजे विस्तार बढ़ रहा था कई दुर्गों को उसने अधिकार घर लिये थे ये शिवी चुनोती उनके पड़ोसी जो राजे था बीजापूर जो मुस्ली राजे था बीजापूर के लिए चुनोती था अधिक बीजापूर के सुल्तान ने उनके जो पर्थम शर्णी के सुपेदार थे अफजलखां उसको शिवाजी को प्रास्त करने या मानने के लिए देजा कि अफजलखां को उन्होंने आदिश दिया आपके ओपर निल्वर हैं आप कैसी भी करके शिवाजी को बंदी बनाओ, मारो, कुछ भी करो जो वीजापूर के छेतर, उन्होंने हमसे चीने उनको वापस किया जाए करते हैं अफजलखां पूरी तैयारी के साथ, 16-16 की बात है, पूरी तैयारी के साथ वीजापूर के छेतर से निकलकर पंदरपूर होता हुआ, विरोभा के मंदीर को शती ग्रस्त करता हुआ और आसपास के जो शिवाजी के जो शत्रूद लोग थे, खास्त मोरे वगरे लोग, उनको अपनी और मिलागर डेरा डाल दिया डेरा डाल दिया, इसके पश्याप, शिवाजी ने, अब क्या किया कि, ये सारी गट्नाउं के जानकरी शिवाजी को मिल रही थी अब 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 जलगा ने गया कि, शिवाजी से डायेट संगर्ष करना, सीधा संगर्ष ना करके, सडियन के दुवारा उसको मानने का प्लान बनाया है और अपने एक वेक्ति कृष्णा जी भासकर को, कृष्णा जी भासकर को शिवाजी के पास बेजा की अफजलकां आपसे मिलना चाते हैं, आपसे समझोता करना चाते हैं, ताकि संगर्ष को मिटाया जासे हैं लेकिन खृष्णा जी भासकर के वक्त वे से ही, शिवाजी को इस वाद वास ओ चुठा की अफजलकां कुछ करना चाते हैं, पीछे वार करना चाते हैं अब शिवाजी पूरी तैयारी के साथ सिवाजी निकले और निकल लें टे पश्याथ उन्होंने पूरे अस्तिसर्त रख लिया, अपने इस साती लोग के दोती लोग उनको भी अस्तिसर्त से सजित कर दिया और अपनी जो सेनाद की टुपड़िया थी उनको जंगलों में चुपा दिया अफजल खान के आसपार अफजल खान ने जहां डेरा डाल रखा था वहाँ पर उन्होंने उसको छिपा दिया तत पश्याद अफजल खान और शिवाजी के मत्रे भेंट हुई बेंट होने के परिणाब से जब शिवाजी उनको गली बिल रहा था तो अफजल खान ने उनको मानने कोशिश की अता है शिवाजी में बगनग जो अतियार होता है धार अतियार उससे शिवाजी अफजल खान का उन्होंने खात्मा कर दिया और बाती जो अगजलखां के जो सेना अधिकारी जो लोग थे उनके साथी उनके जंगलों में मराटा से हैं चुपे उन्होंने वार करना शुरू कर दिया इस परकार से अगजलखां को जो मारा गया उससे शिवाजी की जो महर शिवाजी का जो डर था बीजापूर के आसपास के चत्रों में गटिर बीजापूर के आसपास के चत्रों में उसका दर बेद गया कि शिवाजी ने किस परकार से बीजापूर के जो परमुक सुबेदार पन्हाला बसंदगड खेलना अपंगा और आसपास के चत्रों पर अधिकार कर लिया परंतो पन्हाला का जो दुर्ग धांपा भी मैं तो कौन दुर्ग माना जाता था उस समय उसको विजापुर के सह सेनिगोन वापस शिवाजी से छीन लिया था शिवाजी बसंदगड की हो रा गए थे इसी तरह से इसी समय जब पन्हाला में देरा डाले वे थे विजापुर के सेनिग शिवाजी से उनका संगर्श हो राता इसी समय मुगलों ने भी चाकन का जो दुर्ग था वे शिवाजी के छेतर से छेन दिया था इस परकार से अफजल खांगा जो गटना करम गठा उससे शिवाजी की एक तरह से आसपास के मराठा सरवारों मराठा लोगों में कासी प्रश्णशा भी होई और एक तरह से उनके छभी एक योद्दा की तरह बन वही और अब मराठाओं को एक एकतत करने में शिवाजी के लेचे आने में ज्यादा परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ा कोंसी गठा थी अफजल एक यास मताचे किसी गठना आए अब यह सारे गठना करम यह सारे गठना करम के सोचना यह मुगल दरवार में पोच्छोई थी उनके इस समय मुगल सक्ता में औरंग जेब अब मुगल वाष्याओ बन चुका था अब तब उन्होंना शिवाजी पर अंकुष लगाने के लिए अपने मामा शाहिस्ता था उनके जो मामा थे, शाहिस्ता का और प्रमुद सुवेदार भी थे, उनको औरंग्षेव को शिवाजी को प्रास्त करने, शिवाजी को बंदी बनाने के लिए, और शिवाजी के दुवारा जो मुगल छेत्र छीने लिए उनको प्राप्त करने के लिए, दक्षिन के और बेजा दक्षिन का सुबेदार बना कर बेजा चुकि जब अफजल खां के बाद जब पन्हाला के दुर्ग में बीजापुर शिवाजी के मत्रे संगर चलना तो उसी जब शाहिस्ता खां मूगल अधिकारियों ने चाकन का दुर्ग भी अपने अधिकार कर लिया था और इसी तकपड़ता का फाइदा उटाते हो 1660 इसी में शाहिस्ता का पुना की तरह पढ़ा ओपूना के आसपास के छेतरों पर और उसके आसपास के दुर्ग थे उन पर मूगलों ने अधिकार कर लिया और पूना का जो परसिब लाल महल था वहाँ पर वे शाहिस्ता का ठेर गया इस सभी ये सभी जानकारिया शिवाजी को पराप्त हो रही थी अधिए शिवाजी ने मौगी की तलाश करना शूरू कर दिया शिवाजी ने चूंकि पूना पर मूगलों का दिकार था पूर इतरे से शिवाजी चूंकि लाल में शिवाजी पूना के छेत्रों का छित्रे से जानता था अधो उन्होंने एक प्लान तयार किया चार सो अपने योगता सेनिकों को तयार किया और रातरी के समय शिवाजी ने क्या गिया चार सेनिकों की साइटा से लाल में जो पूना में शाहिस्ता था अभित्यमान थे आराम फर्वारे थे उनके ओपर आकरमन कर दिया हाला कि साइटा में शाहिस्ता का तो बज गए पर उनके एकात का मुटा कट जाता है और उनका जो बेटा है उनके परमुक्सेनिक अधिकारी इस संगर्श में मारे जाते हैं इस परकार से जिस परकार से अब जलखां के गटना करमने वीजापूर में एक तरह से शिवाजी का बन गया था उसे तरह से मुगलों में शिवाजी की धाग जंग गई शिवाजी में कोई बात है जोसनिक K burdens अलग हो सकता है उसमें अलग बात हो सकती है इस परकार से और आंग्जी से जोड़तिक अगला करम के भाते हुआ कम काई जो अद्पूर के जो महाराजय थे जस्वन सिंग उनको दक्षिन में जुम्यदारियां दी दक्षिन का सुगेदार नियुक के किया शाहिस्था कहां को प्राजित करने के परशार शाहिस्था राले तो बटन होई शाहिस्था पराफने और अलगे में इसको कहां दे जाता शिवाजी का दमन करने के लिए दक्षिन का मुबल सुगेदार बुला कर बजाता परक्तुष शिवाजी ने बड़ी चाला की और तत्पर्ता दिखाते वे शाहिस्था ना को 1630 में प्रास्थ करके वहाँ से दक्षिन से भगा दी अर्टन है इसको और एंग्जेव ने बुला कर बंगाल इसको विजवादी और अपने बेटे और एक परमुख जो सुबेदार था है जो पुर्पुर माराजा चस्वाजी को दक्षिन को विज़ा दिया इस वीजे के उपलक्ष में इस जनुवरी 16 से चोसक में सूरत पर अक्रमन करके सूरत में लूट मार गी लगपब एक करोड़ से ज्यादे की आये का उनको सुरौत प्राप्त हुआ इस परकार से उन्होंने का इस सूरत को प्राप्त हुई आलगि उन्ग्रेज सूरत को प्राप्त हुआ प्रास ओकर महां से भाग गया और शीवा-जी नर्जस सूरत को नोटा अब इस गठना के जान करी जब शिवाजी औरंजेव के पास पोची तो औरंजेव ने अमेर के रजा मिर्जा जे सिंग को दक्षिन भारत लेजा शिवाजी को प्राजित करने और शिवाजी को दमन करने के लिए और दक्षिन के सूगों को वापस जीतने के लिए जो छेतर उ अजिए जैसिंग को भेजा गया था मेज़ा राजा जैसिंग वे काफि कूट निती गेती थे और अपनी योग गिता का लोहा वो पेले मनवा चुके थे अधर राजा मेज़ा जैसिंग ने पूट निती परिशे देखे और सबसे पहले लक्षिन के और आया और वीजापूर कि मद्य का जो छेतर था उन छेतरों पर आगा डेरा जमाल ले उन छेतरों पर उन्होंने अधिकार कर दिया क्योंकि उसको जैसिंग को ये मालूब था अगर इस रास्ते को खुलाच होना जाया तो शीवा जी और वीजापूर के राजजे मिल जाएं यापस में और ये तो पूर्ण दुरुग था मराठाओं का उस दुरुग का घेरा डाल लिया और उसके आसपास के दुरुगों को जीत लिया अब शीवाजी के पास ज़्यादा कोई ओप्शन नहीं था और जैसिंग ने आसपास के गौंग में भी लूट मार कर दे ताकि शीवाजी के दबा जीए दिखिए चिजई ने शिवाजी की साहिता वृचन पी दिया और शीवाजी को कोई तक्लीफ नमो या पर अक्रमण नम में जान की फाजत ती दिये दिसे जैसिए इसके बाद दोनों के मंद्धि विमास में 4-2 सौने पुरंदर की संदी, पुरंदर की संदी के दुबारा जो शिवाजी के पास लगपक 35 दुर्ग थे, उन्हें से 23 दुर्ग मुगलों को उन्होंने सोब दिये, और जो 12 दुर्ग भी बचे वे थे, वो भी उनके पास इसलिए रखे गए, ताकि वे मुगलों की अरीता स्विकार कर सके, मुगलों के साथ मित्रता रख सके, 35 में से 23 दुर्ग नोंने मुगलों को सोब भी, 12 दुर्गों को उन्होंने क्या किया, उनको दे दीगे, लेकिन मुगलों के साथ क्या रखेंगे, उनके अदिलता में रहेंगे, दूसरी शक्या एक उनके पुत्र थे, शंबाजी, उनको 5,000 का उनको मुगल दरबार में बेचा गया सेवा के लिए और 5,000 गुर सवारों के साथ उनको मुगल दरबार में बेचा गया जहांपर उनको जागीर भी दी गई लेकिन शिवाजी को मुगल दरबार में उपस्तित होने से मुक्त रखा गया इसी तरह से तीस रिशेर्ट इसमें ये थी कि 40 लाग खुन का जो उनके शतिपूर्थी के रूप में शिवाजी से ली गई हाला कि इसके बदले में मुबर सम्राट उनको कोलाबा और राजगाट बालागाट के जो छेतर थे इनके बदले में 40 लाग खुन शिवाजी को मुगलों को देने पड़े यानि कि कोलाबा और बालागाट के जो छेतर थे उनको क्या किया था कोकन और बालागाट के जो छेतर थे अगर वह छेतर शिवाजी को दे दिये जाएंगे तो उनके बदले में 40 लाग खुन मुगलों को देगा चोथा जो उन्होंने पॉइंट जोड़ा पुरंदर की संदी में वह था कि दक्षिन की अभ्यान मोमे मुगलों की साहिता शिवाजी करेंगे इस परकार से पुरंदर की संदी का खाका मिर्जा लाजेयर सिंगी एक महत्पूर उपलगती थी सर्जदुना सरकान में भी इसकी काफी मिर्जा लाजेय सिंगे काफी प्रशंचा की और चतुराई भरी हुई संदी की गवाई वियाना की उन्होंने शिवाजी और उनकी जो अन्य मराठा लोगते उनकी उन्होंने इफाज़त के गारंटी भी मिर्जा लाजेय सिंग उनके बेटे कुबर राम सिंग पूरत को रूटा इसके बारे नापर बढ़ा है इसके बार इसके बार इसके बार राजा जैसे और शी जाय इसकेंड इसके बार्थ अंदार इसके बारे इसकेंड़ इसके रिमिट कुरनदर की संथि उन दोड़ा इसके बार्थ काफी में मुखलों का काफी पढ़ला भारिडा जिसकी राजा जैसी की जितनी तारीफ की जब उतनी कमें इतियास करो ने उनके काफी तारीफ भी की है अब इस संदी वगए तो हो चुपी थी अब राजा जैसी ने शिवाजी की दर्वाब बनाए कि आप मुखल दर्बार में मेरे साथ चलिए और वहांपर महाराजा जो गुबल समराटा और अब जैसे उन से भेट कीजिए काफी आना करने के बार शिवाजी जाने के लिए तैयार होगे और अपने बेटे और स्वेम दक्षिन से लिख ले और गुबल दर्वाब में केश होए वहाँ पर जाने के पिस्चाद उनको स्वागत तो उन्होंने किया और अमजेग ने लेकिन उनको इतनी रेस्पेक्टर नहीं दी जितनी की हुए उमीद रखते हैं उनको पाँच जारी मन समकी लाइन बंगरा कर दिया इससे शिवागी उशे और समुडाई से काफी नाज तो दरुवार से भरे दरुवाज से उनको बल्लाभूरा केक्र कर वाँसे निकल गए चूंकि अब शिवाजी की जान की फाज़त की जो गारण दी थी ना और राजा मेंचा जेसिंग दी थी जिनके बेटे रामकुवान ने भी दी थी इसलिए वे जेपुर महल जो बना हुआ था मुगल सम्रार के दरवार के पास वहां उनको ठेराए गया वहां पर भी आलंग कि अब शिवाजी को निष्ट करना चाहते थे आते उन्होंने जेपुल महल जापर वहां पर सेनिकों को लगवा दिया आना कि में जैसे के पहले बताए आपको कि जैसिंग अगेरे ने उनको गारंटी दी थी और महाराज को मगोल सम्राट को भी कह दिया था कि इनको जान और उजे अपना चाला की दिखाते होगे दिखाते होगे भाहां से उनको बंती बनाने को उनको मानने का फुरा प्लान बना दिया यहां पर शिवाजी ने बीस बेग्वाए ऻिंट ने बीस जाए नाओ बनाया और था कि मैं गरीब और बुरामनों को खाना वगरे किलाना जाता हूं तो समान भी महवा ने शुरू कर दिया बड़ी बड़ी पेटिया अफल वगरे मंगाय जाता था उनको कहां बाहर भी जाया जाता था कि उनको खाना अधी दे सके इस परकार से जो शीवाजी थे दिन मौका देखकर बेटियों में वह और अपने बेटे के साथ महां से निकल गए वहां से निकलने के बश्याद वे उनका एक सयोगी का कुछ मील की दूरी बेखड़ा था गोड़ा उनको प्लक करा दिया गया वहां से मतुरा परियाग वगरे लावाद आधी चेत्रों से ह होते हुए दक्षिन की ओर निकल गए और इस प्रकार से जब और उन्जे को इसकी जानकरी दो काफी चकत भी रह गए और उन्जे में इसका प्लेम जैसिंग के पुत्र राम को आतो उसका लगाया और उनको मुगदरबाद से सिस्पेंड भी कर दिया गया था उनको अठा भ मुहर्जम को दक्षिन का सुब्यदार फिर से नियुक्त कर दिया था उनके साथ मिलजा राजा जोद्पूर महाराजा जैसिंग को नियुक्त किया इस परकार से जो संदिय हुई थी पुरंदर की उसके पच्छार दोनों में शिवाजी और रम्द्यप के मर्दे फिर से जो जस्वन सीम है उनको दिया जाता है जैसा कि मैने आपको को बताए कि जेसिंग के स्थान को महमद मुख्जम को वुक्षिन का मुबल सुवर्धा नियुक्ट किया जो अबभग्व के राज़ा जिव टो थैं जस्वन सीम को भी तक्षिनมे बें बेजा गया हलां कि शुर सत्यता कम ही है कोई साक्षे इसके उपलग में नहीं होते हैं अन्त में 1667 की इसी तक आते आते शिवाजी और मुगलों के मंदे वापन संदी हो जाती है इस संदी के दुआरा ये देखिया गया है कि अब शिवाजी को मराठा जो राज्य था माहा का सतंतर शाषक स्विद्वार कर लिया गया उनका जो पुत्र थे शंबाजी उनको पांच अजार का मन सब दिया गया इस परकार से 1600 सरस्थ के बास 1689 टक मुगलों और माठों में शान्ती बनी रही और इसी दो तील साल के अंदर शिवाजी ने अपनी शाषन व्यवस्ताओं का भी पुनलगटन किया शाषन व्यवस्ताओं वो नोने ध्यान दिया तो मुगलों की संती भी तो दुबारा मुगल मराना सब्सक्राइब इससे पहने उनको जैसी उसे पुरंद्र के संती के बाद में बंदर भार भी जाते हैं मुगलों की राजनिंजी अगरा महां के बारे वाद मने आपको जानकारी दे दे गिए अब संधी तो चुकी ति मकिन दुबारा कुछ इसी गतना करम गटित हो ही जिससे मुगल मुराथाओं के मत्ले संगरश मेशे शुरू हो गया इसका गटना करम के बारे में तोड़ी से जान कर देदू क्या गटना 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 गट उन सेरी पोपर शिवाजी ने अपने आनोकरी दे दी, इससे भी ठोड़ा मुगल मराठाओं के अंदर क्या हुआ तनावुत बनोगे, इसी तरह से ओरंगेव ने एक मराठों के जागिर को पुरुक करने का आदेश, जब्त करने का आदेश दे दिया, जब्त करने का क्या लिए इस परकार से 1670 इसी तक आते आते मुगल मराठाओं के जो मद्दे मेत्री संबन इस्ताफित हुए थे वे टूट चुके थे, मेत्री संबन इस्ताफित हुए तर टूट चुके थे, आतो शिवाजी ने वाकरमत्ता की दिखाते हुए, पुरंतर की संदी के बच्चा जो दुर्ग मराठाओं से छीने गए थे, संदी के दुवारा या वेसे भी उन्होंने कब्जा कर लिया था, उन्होंने पुने पराप्त कर लिया, शिवाजी ने उन दुर्गों को पुने पराप्त कर लिया, इसी समय दक्षिर में जो मुगल सुबेदार था, शेजाजा गावों को लूटा, एक्यावन गावों को लूटा और अपनी जो शतिपूर्थी के राश्य है, उसका उन्होंने बरपाई की, इसी तरह से 1603 में दोबार और सूरत को राक्रमन करके सूरत को लूटा, सूरत से या इस पाल लगवग एक करोड़ 32 लाग रुपे से जादा कि उन्होंने धन दोलग प्राप्त की, धन दोलग प्राप्त की और इसके पश्याद और अंज्येब ने शिवाजी का दमन करने के लिए महाबत खाँ को बेजा, पन्तु महाबत खाँ भी उनको दमन करने में सफल नहीं हो पाए, इसके पश्याद बादुर खाँ और दिलेर ख जिना के नेत्वर्ट में शक्तिशाली सेना वापस शिवाजी के दमन करने के लिए भेजा परंतु इस पार ये भी सफल नहीं हो पाए इस परकार से 1630 इसी तक आते आते हैं पनहाला के दुरुग पर भी पनहाला के दुरुग था जिसके विजापुर ने अधिकार कर रखा थ उन पर भी शिवाजी ने अपना अधिकार कर लिया था इस परकार से 1630 इसी तक शिवाजी काफी दक्षिन में मराठा सांदाजे में काफी शक्तिशाली हो चुका था अब शिवाजी ने काफी चेत्रों को अपने अधिकार मरे लिया था लेकिन अब शिवाजी अन्य जो मरा यह बहुत को प्राठा सर्दार्ट तो सको अमीर के रूप में जो मराठा लोग थे अपना संकक्ष मानते थे अमीर के रूप में समस्ते तो राजा ने इस विकार करते थे इसी तरह से जो बीजापुर का जो राज है संधिनत है वे भी शिवाजीव को अपना विद्डुई मा तोड़ना चाहते थे और सभी मराटाओं पर एक्षेत्र शाषन कर सक इसलिए वे अपना राज्य में शेय करके राज्या की पद्विधारन करना चाहते थे और अपने संपक्ष जो राज्य हैं बीजापूर, एमदनगर ये मुगलों से बराबर की साहिता से बराबर की बराबर वेट्टर उनको संप्ष अधी करना चाहते थे वो तब ही हो सकता है तो तब राज्यापूर की पद्विधारन करें तो ये नहीं होने से उनको काफी कम द़्जा दिया जाता था जैसे पहले दिन एक्जाम्पल के लूप में आपको बताए इस परकार से शिवा जी ने हिंदू शास्त्र का शास्त्रों के अनुसार 1634 इसी में राज्या की पद्विधारन करी और राएगर के दुर्पनों का विदिवत राज्य विशे किया गया काशी से विश्वेरसिजी ने शिवा जी का राज्य विशे किया और कागबट नामक प्रामन थे उन्होंने उनको राज के छितर पेना कर च्छितरपती की उपादी धारन कर गए इसी उपलब्दी में शिवाजी ने लगवाए कई मेनों तक चार मेने के आजपा से राज्य विशेग चलता रहा है। राज्य विशेग स्वाजी सिवाजी ने कि राए गड़ महां का मुख्य राज्य विशेग हुआ। की सी किया है और आपको आगे बताता हूं पर इसके परचाद कोब साफ़ारों में सुथी उती हुई उसके बाद बाह बाह में को क्विटा है? करनाटक का जो चेत्र था वे काफी उज्जाव चेत्र मान जाता था गोल कुंडा उर्गी जागूर दोनों राज्ये उस पर दावेदारी करके रहते थे तो दोनों में आपसमें संगर्श्वी होता लेता था अतो उन्होंने पूरी प्लानिंग करनाटक पर आक्रमन करने की बनानी थी इसी समय शिवाजी का जो सोतेला भाई था वेंको जी वे विजापूर की साहिता से तंजोर का शाशक बन गया था और इस से शिवाजी और विजापूर के मद्वे भी संगर्श्व शुरू हो गया थ चुकि शिवाजी अभी करनाटक को भी प्राप करना चाहते थी इसलिए शिवाजी ने वोलकूंडा राज्यो को अपनी ओन लिया ताकि वेश विजापूर पर आक्रमन करके करनाटक पर अधिकार कर सके और उनको अपने चेत्र में मिला सके सबसे पहले शिवाजी ने भी परमुकर दूर्व था जिन जिए दूर्व के उस पर अधिकार कर लिया रधपच्ण वेनूर्व और बाद में वेनूर्व अधिकार करने के पच्छाद उसका सामना वेंकोजी से हुआ वेंको जी परास्त किया, प्रास्त करनमेज़ परष्याठ अनला की बसमलिक पुस्टम एक तिशाध वेंको जी ने शिवा जी से समिज़ता कर लिया थό और शिवा जी न पर छेत्रों पर पौल कुन्डा और शिवा जी न मिलकर अधिकार कर लिया था और शिवाजी के इस तरह से 1680 इसी तक आते हैं उसका काफी उतकर शुक्ष रुगा था मुलाटा सांवाजी काफी भर चुका था परांटि 1680 में अप्रेल 1680 में शिवाजी की मृत्यू हो जाती है इस मृत्यू से करिये उनका कई गटना करम होते हैं उनके बेटे के बड़े बेटे शंपा जी वो इतने योके भी नहीं थे और उनके दुर्वेवाय के करना शिवाजी उनके काफी नाराज हुई थे यहां तक शिवाजी उनको बंदी भी बनाया था एक बार लेकिन वो भाग कर फिंसे मुगलों की शरण में चले गए थे इस परकार से उन्होंने जो उन्होंने मनने से बिल अपने मंत्रियों से भी सलाम शुगा किया अपने गुरू थे रामदाजी से उनसे भी काफी सलाम शुगा किया परंतों तुमें वे किसी निश्चे पे नहीं पोच पाए थे और इसी तरह से 13 अपर 16 सिस्ट्रीम उनका देहान हो जाता है इस परकार स एक छोटे से शुनने से शुरू करके शिवाजी ने अनकि उनके पिता थे शाजी बोसले और अमदनगर बिजापूर आदी में अपनी सेवाई दे चुके थे बड़े सामानत थे लेकिन फिर भी शिवाजी ने अपने इस तरह पर मराटाओं को एकृत किया मराटे साम राज नहीं अगली कलास में फिर मुलाकात होती है धन्यों